हम याँ मानते हैं कि यह महें सी घोनी का आखरी आईपियल है परंतु इसकार्थ नहीं कि इसके चक्कर में आपनी सुरुवाती सारा बिकट गिरा दे उनको केवल बल्लेबाजी कराने के लिए पंजाब और चन्ने के विश मुकाबला खिला गया चन्ने के टीम सुरुवाती मैंचों में बहुत अच्छा प्रदर्सन की नमबर एक अस्थान पे बनती रही फिर उसके बाद खिसक करो नमबर पांच वे पर पहुँच गई फिर वो मैं जीती नमबर तीन पर पहुँच मतर हैं परदिbelेवाद और दो निर्भर करते हैं इनका बिकर जल्दी चल्दी गिल जाता है इंतजार करती कंधी और अपने बल्यवादी करेंंगि अगर अगर ाकरी कोफी के साथ बिला कीजिए आपकी जो सुर्वाती बल्लेबाद है उनका बल्ला चलना पड़ेगा चन्हेसु बगिंग की पहले बल्लेबादी थी दितराज गाइकवाड 62 रंगी पारी खेले कफ्तानी पारी खेले रहाने का भी बल्ला चला फिर उसके वाद महें सिंधोनी 14 पारी खेले इन खिलाडियों को छोड़कर रिजवी का भी थोड़ा बहुत बल्ला चला परंदु और कोई अन्ट खिलाडी कुछ खास कर नहीं पाया बराद और चहर पंजाब की दरफ से दो दो विकट चट्टाए एक तो 62 इसकोर बोड़ पर चैन्हेसु बकिंग लगा ल बल्लेवादी करते हैं त arbeiten करना जानते हैं आपने बल्ले से बच्टो की शियालिसद की पारीखेले वारो संग और सेम क्रण ये मुकाबला अंतघरवाए अपने बल्लेवादी से और पंजाव या मुकाबला तांच विक्टों पक्षमी कर लिया ूसरी पंजाब मश्बूत है पश है पंजाब की बल्लेवाधी मजबूत है पंजाब अच्छी बल्लेवाधी इनके पास कला है कि को कैसे फिन्स कर नहें साथ पंजाब अंकह सब्सक्राइब करें अब नहीं धन्य जा रही है